नमस्कार, सत्य खबर देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अरुण कुमार। दिल्ली में एक बार फिर अरविंद Kejriwal की आम आदमी पार्टी सत्ता की बागडोर संभालने जा रही है। दिल्ली विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी ने 70 सीटों में से बासठ सीटों पर जीत दर्ज की है और bjp को 8 सीटों पर ही समेट दिया। दिल्ली विधानसभा चुनाव के नतीजों पर देश भर के लोगों की ही नहीं बल्कि पड़ोसी देश पाकिस्तान की नजरें भी टिकी हुई थी। जब मंगलवार को आधिकारिक तौर पर नतीजे घोषित हो गए तो पाकिस्तानी मीडिया और इमरान खान के मंत्रियों की तरफ से भी अलग-अलग प्रतिक्रियाएं आई हैं। पाकिस्तान के विज्ञान एवं तकनीक मंत्री fawad chaudhry ने सबसे पहले दिल्ली चुनाव के नतीजों पर ट्वीट किया है। अक्सर विवादित बयान देकर सुर्खियों में रहने वाले fawad chaudhry ने इस बार भी मर्यादाओं में रहकर टिप्पणी नहीं की। उन्होंने दिल्ली चुनाव में bjp की हार की खबर को ट्वीट करते हुए लिखा, आओ ये क्या हुआ। इसके साथ ही उन्होंने पीएम नरेंद्र Modi को बेचारा भी कह डाला। हालांकि चुनाव के दौरान fawad chaudhry को ट्विटर पर खुद अरविंद Kejriwal ने जवाब देते हुए कहा कि नरेंद्र मोदी जी भारत के प्रधानमंत्री हैं और मेरे भी प्रधानमंत्री हैं। दिल्ली का चुनाव भारत का आंतरिक मसला है और हमें आतंकवाद के सबसे बड़े प्रायोजकों का हस्तक्षेप बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं है। पाकिस्तानी मीडिया में भी दिल्ली विधानसभा चुनाव के नतीजों को प्रमुखता से जगह मिली। पाकिस्तान के प्रमुख अखबार डॉन में दिल्ली के अहम चुनाव में Modi की हार और दिल्ली चुनाव में Kejriwal की आपने Modi की bjp को हराया जैसे शीर्षकों से खबरें छपी। पाकिस्तान के एक अन्य अखबार डेली टाइम्स ने शीर्षक दिया, भारत की सत्तारूढ़ पार्टी को एक और अहम राज्य चुनाव में हार मिली। पाकिस्तानी चैनल जियो न्यूज ने भी दिल्ली चुनाव को लेकर प्रमुखता से खबर छापी। जियो न्यूज ने शीर्षक दिया, Modi के एंटी पाकिस्तान एजेंडे की bjp को चुकानी पड़ी भारी कीमत। जियो न्यूज ने लिखा कि मई 2019 में दूसरी बार सत्ता में आने के बाद से bjp के हाथ से दो अहम राज्य झारखंड और महाराष्ट्र निकल चुके हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा के मुद्दे पर कड़ा रुख दिखाने वाले गृह मंत्री अमित शाह ने दिल्ली में bjp के लिए आक्रामक कैंपेन चलाया। bjp शाहीन बाग के जरिए वोटर्स को लुभाने की कोशिश करती रही। चुनाव के एक दिन पहले bjp ने लोगों को संदेश दिया कि अगर शाहीन बाग का प्रदर्शन खत्म करना है तो लोग bjp को वोट करें, जबकि Kejriwal ने स्थानीय मुद्दों जैसे बिजली, पानी और स्वास्थ्य सुविधाओं को प्रमुख मुद्दे बनाकर चुनाव लड़ा। और हुआ भी यही कि आम आदमी पार्टी को इन मुद्दों का फायदा मिला। आम आदमी पार्टी को बासठ सीटें यानी भारी बहुमत मिला और bjp इस बार पांच सीटें पिछली बार के मुकाबले ज्यादा निकाल पाई। ये वीडियो अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिएगा और ये वीडियो अगर आपने यूट्यूब पर देखा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।
सत्य खबर, सत्य, सटीक, बेबाक।